Hi friends, तो आज हम लोग बनाने वाले हैं ये R G B photo frames. तो यहाँ पे हमने एक photo frame ले रखा है। ये photo frame हमने जो लिया है इसमें एजेस अगर आप ध्यान से देखें तो ये थोड़ा सा डीप है। तो आपको भी इसी तरह का एक photo frame ले लेना है जिसके कि एजेस थोड़े से डीप हो। इस photo frame को हम अब यहाँ पे ओपन करेंगे। इस photo frame में ये वाला जो पार्ट है ये इसका सेपरेट होने वाला है। अगर आपका photo frame में ये पार्ट सेपरेटेबल नहीं है तो आप नीचे वाले फ्रेम में ही जो वर्क मैं इस पर कर रहा हूँ आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस एजेस को देखेंगे। इस एजेस के इस साइड में मैं यहाँ पे एलईडीज लगाने वाला हूँ। आप चाहें तो इसके जो पीछे वाला पार्ट था आप उसमें भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसकी मार्किंग कर लेंगे। इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे हम एलईडीज लगाएंगे। मार्किंग जितना एक्यूरेट होगा उतना ही अच्छा हमारा एलईडीज लगेगा। हमने सारी मार्किंग्स एक्यूरेटली कर रखी है। अब इन मार्किंग्स पॉइंट्स पे हमें एलईडीज लगाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम इस सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पे थोड़ा सा गैप बना लेंगे जिससे कि हमारा एलईडी आसानी से वहाँ पे फिट हो सके। तो गैप मैंने इस तरह से सोल्डरिंग आयरन की मदद से बना लिया है। हमने यहाँ पे सारे एलईडीज़ के लिए स्पेस बना लिया है। यहाँ पे मैंने टोटल सोलह R G B LEDs लिया है। ये LEDs three volt five M M की हैं। हमने यहाँ पे थ्री वोल्ट की एक बैटरी भी ले रखी है, बटन्स बैटरी। अब इसमें हम क्या करेंगे, सारे एलईडीज़ को बारी बारी से पहले चेक कर लेंगे। वैसे तो हमने इन सारे एलईडीज़ को चेक कर लिया था, पर फिर भी हम इन्हें यूज़ करने से पहले एक बार सारे एलईडीज़ को अच्छे से चेक कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सारे एलईडीज़ को अच्छे से चेक कर लिया, इनमें से सारे एलईडीज़ हमारे सही हैं। अब हम इन एलईडीज़ को अपने photo frame में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। उससे पहले हमने यहाँ पे जो एलईडीज़ है इसके लेग्स को थोड़ा सा शॉर्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पॉजिटिव लेग को थोड़ा सा छोटा काट रहा हूँ। उसके बाद जो हमारा निगेटिव लेग है उसे मैं थोड़ा सा लंबा काट रहा हूँ ताकि मार्किंग के तौर पे मुझे ये याद रह सके। अब इन सारे एलईडीज़ को मैं ग्लू गन की मदद से अपने फ्रेम में पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे मैंने ग्लू गन का यूज़ करके इसे पेस्ट किया है। आप यहाँ पे फेविक्विक का भी यूज़ करके इसे पेस्ट कर सकते हैं। तो ग्लू गन की मदद से मैं इसे अब तुरंत पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा ग्लू डाल दिया और बस इतना सा ही। और यहाँ पे हम इस एलईडी को इस तरह से पेस्ट कर देंगे।
हमने यहाँ पे सारे एलईडीज़ को अच्छे से पेस्ट कर लिया है। उसके बाद हमें इन सारे एलईडीज़ का अब कनेक्शन करना है। तो कनेक्शन करने के लिए मैंने यहाँ पे रेनबो वायर का यूज़ किया है। रेनबो वायर एल्युमिनियम का वायर होता है, तो ये बहुत ही ईजिली यहाँ पे हम पैरेलल कनेक्शन इसकी मदद से कर पाते हैं। तो एक हमने रेड वायर और एक ब्लैक वायर लिया है। तो रेड वायर को मैं यहाँ पे आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। ये बहुत ही ईजिली स्लिप हो जाते हैं। तो यहाँ से हम इसे स्लिप करके इस तरह से अपने एक एलईडी में कहीं पे भी सोल्ड कर देंगे। तो स्टार्टिंग मैं यहाँ से करता हूँ, इस एलईडी में मैं इसे पहले यहाँ पे सोल्ड कर देता हूँ। यहाँ पे रेनबो वायर का यूज़ करने से हमें ये फ़ायदा हो रहा है कि हमें बार बार वायर्स को कट नहीं करना पड़ेगा। जस्ट हम इसे यहाँ पे अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो हमें इसे इस तरह से यहाँ पे स्लिप कर लेना है। ये ईजिली स्लिप हो जाता है। उसके बाद हम यहाँ पे इसे राउंड इस तरह से एक बार फोल्ड लगा देंगे और यहाँ पे वापस हम सोल्डरिंग कर देंगे। इसी तरह से हमने टोटल अपने सिक्सटीन एलईडीज़ को कनेक्ट कर लिया है। कनेक्शन हो जाने के बाद हम इसे वापस photo frame में सेट करेंगे। तो photo frame में अब मैं इसे डाल देता हूँ। यहाँ पे हमने इसे इस तरह से फिक्स कर लेना है और उसके बाद ये दो जो वायर्स हैं इसे मैं अपने photo frame के बैक साइड से बाहर निकाल दूँगा। तो बैक निकालने के लिए हमें यहाँ पे एक होल करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं वापस से सोल्डरिंग आयरन की मदद से होल बना लेता हूँ। उसके बाद वहीं से मैं वापस उन दोनों वायर को बाहर निकाल लूँगा। तो यहाँ पे हमने बहुत ही नीटली एक होल बना लिया है। उसके बाद जो दोनों वायर्स हमारे बचे थे यहाँ से मैं एक गांठ लगा लूँगा ताकि ये बाहर की ओर ना निकल जाए और हमारा एलईडी से कनेक्शंस टूट ना जाए। तो अब हम इसे अपने photo frame के बैक साइड से इन दोनों वायर्स को बाहर निकाल लेते हैं। अब हमने यहाँ पे एक सिक्स पॉइंट एट ओम की रजिस्टर ले रखी है और इसे मैं अपने photo frame के जो पॉजिटिव वाला टर्मिनल है उस पर मैं इसे कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे हम इस रजिस्टर को कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्शन हो जाने के बाद अब हम यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लेग्स है इसे कट करके रिमूव कर देंगे और फिर हम यहाँ पे सोल्डरिंग कर देंगे। अब हमने एक यू एस बी केबल लिया है और इसके पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल को यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे।
यहाँ पे हमारा कनेक्शन सब पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। हमने यहाँ पे एक ओल्ड चार्जर ले लिया है। ये चार्जर फाइव वोल्ट का है। तो इस चार्जर की मदद से हम इस photo frame को रन करेंगे। तो अब इस यू एस बी को हमें इस चार्जर के साथ कनेक्ट कर लेना है और उसके बाद मैं आपको अब यहाँ पे टेस्ट करके दिखाता हूँ। अब मैं यहाँ पे अपने चार्जर को बोर्ड के साथ प्लग कर रहा हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह का लुक दे रहा है। तो यहाँ पे हमने अब इसे प्लग कर दिया है और ये हमने यहाँ पे स्विच दे दिया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये कितना ब्यूटीफुली यहाँ पे वर्क कर रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ अभी इसे एक लाइक करें। अब इस photo frame के साथ हमें जो एक फ़ोटो मिला था उस फ़ोटो को मैं यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ कि ये अगर हम इसमें कोई फ़ोटो डालेंगे तो हमें किस तरह का लुक मिलेगा। मैंने यहाँ पे ये फ़ोटो इसमें इंसर्ट कर दी है और वापस से मैं इसे एक बार फिर से ऑन करता हूँ। फ़ोटो लगा देने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। दोस्तों अगर आपको इस तरह के आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। कमेंट में हमें लिख के बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद।